जो लगने समय से इस प्रियास में जिरत पर लगेवे हैं जो वीदा को प्रियुता को पंसेट है उसको हमारे सामने रखें और उसके बाद में हमारे जो साथी यहां से यह बाहर से यूपस्तित हैं जो भी उसक्रम में कोई डाउट को ब्रशन किस तरह के हैं उसके बाद में कर पाएं शर्दे सुद्धा जी देखें पहली बात तो इस बात को अच्छी तरह से सब अपने मन में बैठा लें और जान लें कि यह समण संग की विचार धरा है और बुद्ध भी समण है इसलिए समण संग की जो विचार धरा है वो बहुत मजबूत है क्योंकि भारत में उस समय तो जो वमण लोग थे वो एक परसेंट से भी कम थे और चुकि वो अपने किसी व्यक्ति को मरने नहीं देते और कोई व्यक्ति उनका मरता है तो बहुत शोर मचाते हैं आज भी आप देखोगे उनका कोई व्यक्ति मरता है तो 50 लाख मिलते हैं एक नौगरी मिलती है जो क्लास 2 की होती है क्लास 1 की होती है और हमारे मर जाते हैं उनको 2000 नहीं मिलते पाँजा नहीं मिलते उतना संगर्स होता है तो वो अपने किसी व्यक्ति को अभी भी नहीं मने देते और वो पहले वरी क्योंकि वो संख्या में बड़े कम रहे हैं तो वो एक परसेंट से दो परसेंट और तीन परसेंट तक पहुंच गए और हम लोग क्य जाते हं बहुत सारी बात है गरीब है मर है मरी लोजगारी है हम एक devi नहीं और उनको सरस्या भी नहीं हां पीछे जैसे समाच की प्रती होती वह भी खतम हो चुकी है तो वह और रही है दूसरा सवाल अब जाकियों का कह रहे हैं हैं यहां इंटने बीं सब बहन्ते हुए किताब नहीं मिली आतर मुझे और जिसको लगता है कि वो जातियों की किताब ढूंड के ला सकता है मेरे को दे दे भाई 40 साल हो गए 40 साल से जाती की कोई किताब नहीं मिला और कहीं भूंडेन इसरा कि यह जाती है यह जाती इससे बड़ी है अब सम shores की बातम цо प्रेदे की बात ़ी है और वह स्वियरे जातियों को खतं यूज धा को खतम नहीं करना चाहते थे इसलिए वो बावस आपको खदेड के दुबारा से जाती उपर लाए क्योंकि अगर सेप्रेट इलेक्टरोल मिल जाता तो यह जो हवा में जातियां है यह पूजी तरसे गायब हो जाती अगर सेप्रेट इलेक्टरोल जब खतम हुआ और आरक्ष में जो जात और जाती सब्द है उसका मतलब होता है उत्पन करना उत्पन पैदा जाती दुखा जरा दुखा मरनंग दुखा व्यादी दुखा सब पढ़ते हैं तो जाती दुखा मतलब जलम लेना दुख है मरनंग मानने मरना दुख है व्यादी मतलब बिमाई दुख है ज क्या है यह बताना होता है तो कोई भी व्यक्ति यहां तकी बावास आपका जो अनुशन काश्ट है उसके अंदर भी यह नहीं लिखा हुआ कि पहली जाती कब बनी पहली जाती नहीं मिलेगी आपको जब जाती इतनी ही महत्मूर थी तो उसका कोई साहितर तो होता उसकी कोई hasr col to होता उसकी कोई स्रीश तो होती पहली प्रशार प्रूस को लूद के बनी इस ने बनाई ऐसी डूसरी ऐसे बनी पहली वाली दूसरी जाइर डेधिया से अबी क्याइब धर वह आगेद पूरा हुआ पड़ा है व yılनी जातियां है यह जातियां है भाइ वो भी ऐसे हुई है कि आप का सब शंद आने के लिए उन्हों हम राया है और वह सिस्टम होआ में तो हवा के सिस्टम को बहा साथ कर कहते हैं हवा सी Bardals लास्प लावा में पड़ेगा क्योंकि वो कहते हैं कि जो यसातियां है है यह माइंड से हैं मन से हैं यह कहीं लिखित में नहीं है नहीं आप जतने लोग बैठे हैं इतनी बैठी हैं सब अगर सोचेंगे एक मिनट में तो उनको पहली बार जाती सब से कब साक्षातकार हुआ कर्मिंट रिव् पता चला के ये जाती है ये जाती मैं ये वादी या कर ये उपर वाली को हमें अजद्या नीज है वो हमें बेचती देगा और एक अपने िंचे वादी धा cht跟 सिस्टम बनाया हुआ है से यस लिए जब समढ संग होता तो उसमें जातियां नहीं हो सकती कि उस समय जातियां थी ही नहीं इसलिए कोई व्यक्ति समरसंग की पैरवी करताओं समरसंग मैं आता है समरसंग को दुबारा से तेजी से बढ़ाता है तो जाती उसकी ऑटोमेटिक खत्म हो जाएगी और बावा साब की तो मजबूरी थी कि उनको आरक्षन चुकि उन्होंने सोचा है कि सेपरेट इलेक्टोल मिला नहीं और यह थोड़ा बॉत मेरे बच्चों को अगर कुछ मिलना है यह भी चला जाएगा तो उन्हेंना कंप्रोमाइज कर लिया है कि चलो जाती के साथ ही सही मगर आप क्यों जाती के साथ ढो रहे हो बावसार में आपको कब कहा के जाती अरे लिख लो उसका फाइदा ले लो बागी बूल जाओ बुद्ब्यार मां उस्रम्ण बन जाओ कौन कहता है आपको उसको दिमाग से निकाल दो दिमाग का खेल हां बोलिए है और किसी साथ है अपर प्रश्न है और सब्सक्राइब कॉ है पचार का मतब होता है पूरी तरह से इसको चर्या में लाना यानि कि सब लोगों की चर्या में लाना यानि विरसाज करना फैलाना इसको पी बाव हैं इसको पोले तरह से responds का उमर पूरी हो गई जैसे हमारी हो गई है तो अभी तो हम यह कहते हैं कि वह संग्धनों की उमर पूरी हो गई है इनके काम पूरे हो गए है अब इससे बात नहीं बनने वाली है तो जब जवानी में तब तो कहते हैं यह निकम में हैं अब निकम नहीं कहते हैं गल्ती पकड़ होती है तो आपने गां है जैसे हमेर साथ नहीं हमारे साथ रहा तो सबसे कहें जह सबसे और नहीं कि अगर सबसेघ्रोंगों मरने वाले हैं तो कम कैंगे सबसे कहा हैं कि होने की क्रेकरियह पचाइस हो गई है कि हम नॉकर मेंन तो और कि तो अभी तो हुब वह जॅनों कि नाटक सुरूऊ हुआ कुछ नहीं कि वह जब रात को सोते हैं तो सीम की सिपदे लेके रूटे हमीस नगा ओए तुद की सब जो बता हूँ पैसे किस लिए चाहिए है हमने साफ़ा लगाया कि जैसे हो चाहा है अब ही तो इन्हों अच्छा नहीं किया मगर यह के पैसे क्या जोड़ते अपनी दरी लिया अपनी चादर लिया दरी मिल जाएगी 6 पराथे लेकर आने हैं पहले वी तो समर्ण संग में सब अपना खाना लेकर आदे ते तो अपना खाना ले आओ चार आप खाओ आपको जी में तो छही खाऊंग कि या बीच की कुर्सी है या हमें आपस में मिलना है तो मिलने के लिए हम अपने क्राय से आ रहे हैं अपने वहां से आ रहे हैं तो तुम्हें पैसा क्यों रहे हैं तो यह जो पैसा ले रहे हैं अच्छा पैसे कहारी सुराता हूँ आपको मैं था परिसंग के अंदर तो मैं कि लिए मैदान में रहिए रामला मैदान में , रामला मैदान की ब्ुखकmbar में 10,000 सहर विए उसमें कुछ पैसा रिटर्न होता था जो सी कौर्टी गए और वहां टेंट वाले का खर्चा टेंटतों की लगवाता नहीं क्योंकि वह जो रॉली करते हो गढ़े नुवमबर में दिसंबर में, तब धूप होती है, आप धूप में बैठे रहो, उनके ऊपर तो चाएं होती है, जहाँ उन नेता बैठे रहते हैं, तो टेंट कोई लगवाता नहीं, कुर्सियां वहाँ कभी पांच जार से जादा नहीं पड़ी, क्योंकि उनके पांच जार से जादा लोग क जो लाकों रुपिया सरकारी कर्मचियां से इखटा होता है और जो रसीदें आती है कही के करूर की उस पैसे का रामने में विदान में खर्चा क्या हुआ क्या खर्चा हुआ ऐसी रैली मैं रोज कर दूँ एक लाक डिसावा लाक में रैली हो जाती है और कोई भी मुझे जो दुस्मन होगा उस रैली का कोई भी फाइनस कर देगा कि तुम इंको खर्टा करके मूर्ख बनाते रो और उसमें रैली करते रो और वहां रैलियों की हुआ है अच्छा सब ने वहां बड़े बड़े वादे किये मैं इसफिर प्रिसंग का दिली पूर्डेश का तो पहले साल में उन्होंने लिष्ट बनाई परचाप रहा है कि हमारी मांग हैं बारे यह बारे दिमांड है तो बारे इमांड हो गई तो अगली साल फिर रहली तो वह डिमांड होगी 16 मैंने को बारे तो पूरी नहीं होई चार और जोड़ गई यह नहीं आई हैं फिर कुछ समय बाद क्या हुआ पट्चे में मांगी मांगी नहीं बाइक खतब होगे और भाई वह एक मांग पूरी नहीं हुए आस्टक उन नेतां से इतने फेलियर नेता रहे और उसके बाद भी वह यह नहीं कहते हैं कंफेल हैं और हमें काम करते हैं दस सूत्रे कायों बनाएंगे अभी हम यह करेंगे अरे बहुत लोगों करता है हमको समझना चाहिए कि संग की आवसकता क्यों है क्योंकि संग जबाब ले सकता है हमसे बहुत लोगोंने कहा आप संग्ठन मना लो आप प्रधान बन जाओ आप जोने सगेडिया हमारे पास आ जाओ हमने गर हमारे पास इक राइट है पूछने का अगर हम संग में रहते हैं तो हम खड़ हो के पूछ लेंगे या वीडियो बनाके मीटिंग कम ek当 Ich In की ओक भी सकती है कि संग में सब बरावर है और कोई कोई भी खड़ए क mechanics का फूरी जवाबदे मेरे को चिपकर दे मैं चुपँ जाओंगा संगि में लिक्ट नहीं अभी इक भाई था उसने आप प्रसंद पूछ रहे हूं संग का नियम यह था कि आपने प्रसंद पूछना यह बात की बात मैं थी सारे के सारे एक साथ ही बोल पड़े ठीक नहीं ठीक नहीं हो बाई क्या बोलते समझदार था खटे करके देदो जरा तो फिर मैं संग का होता है संग कभी पॉलिटिक्स में नहीं जाता संग कभी पॉलिटिक्स में जाता अगर यह संग में सारे पॉलिटिशन आते हैं जितने लोग संग के हैं सारे यहां हैं वो लोग यहां आएं संग के अगर फिवर में खटे होके आते हैं तो संग उनके साथ है क्योंकि वो एक प्रणाली का हिस्सा है मगर संग अपना कोई सिस्टम नहीं बनाता संग कभी कोई सिस्टम नहीं कोई जाता है फिर दुबारा से कुछ लोग इखटे होंगे वो फिर संगों को देखेंगे फिर संग को मनाएंगे अगला प्रसंड पताइए झाल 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 झाल